जब आप कभी किसी भव्य इमारत को देखते हैं तो क्या कभी आपने सोचा इस संरचना के समय बनाने वाले ने किस विचार से इसे बनाया होगा? या कभी आपने सोचा इस इमारत के पीछे क्या तर्क रहे होंगे? क्या कभी आपने किसी इमारत के पीछे छिपी कहानी को जांचने का प्रयास किया? क्या कभी आपने सोचा कि ये इमारतें सिर्फ इमारतें या उससे अधिक कुछ हैं? क्या आपने कभी सोचा हमारे देश भारत में ऐसा क्या है जो हम इसे atulya bharat कहते हैं, अद्वितीय भारत कहते हैं? आइए मैं दीक्षा आज आप सबको इतिहास के ऐसे ही सुनहरे सफ़र पर लेकर चलती हूँ, जहाँ भारत के अतुल्य होने को प्रमाणित करता हम एक उदाहरण देखेंगे। आज हम बात करेंगे उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर से पैंसठ किलोमीटर दूर बंगाल की खाड़ी पर स्थित konark mandir की, सूर्य मंदिर की। कहते हैं इस मंदिर का निर्माण राजा Narasingha Deva ने कराया। इस मंदिर के निर्माण में करीब 1200 कारीगरों को 12 साल का समय लगा और उसमें 12 साल के बालक धर्मा की अहम भूमिका है, जिसने मंदिर के शिखर पर शिला रखकर इसके निर्माण को पूरा किया। Konark mandir केवल एक मंदिर नहीं, अपितु एक ऐसा खगोलीय यंत्र है जो सूर्य की भाषा को बिना किसी आधुनिक यंत्र की मदद के बखूबी समझता है। मंदिर का आकार रथ के आकार जैसा है, जिसे हिंदू धर्म के अनुसार सूर्य देव का वाहन माना जाता है। रथ के सात घोड़े प्रतीक हैं सप्ताह के सात दिनों का, साथ ही साथ सूर्य की किरणों के सात रंगों का। इस रथ में 24 पहिए हैं। हर पहिया दर्शाता है दिन के एक घंटे को। हर पहिए पर बनी ये तिल्ली दर्शाती हैं दिन के हर पहर को, और ये छोटे स्पॉक्स दर्शाते हैं दिन के अर्ध पहर को। समय की सटीक गणना के लिए इन छोटे बिंदुओं का इस्तेमाल किया जाता था। कहते हैं इस मंदिर में जितने अद्भुत कला है, उससे भी अद्भुत इसके पीछे का विज्ञान है। अगर हम बात करें मंदिर के गर्भगृह की, तो इस गर्भगृह में तीन सूर्य की प्रतिमाएँ रखी हैं, जिन पर सूर्य की किरणों का अलग-अलग समय में प्रवेश होता है। जैसे सुबह के समय बीच में रखी प्रतिमा को प्रकाशित करती हैं सूर्य की किरणें, बाकी दो पर दोपहर और संध्या के समय।
है ना कितना अद्भुत, अविश्वसनीय, कल्पना से परे। कौन सोच सकता है कि आज से करीब 800 साल पहले बिना किसी कृत्रिम बुद्धिमत्ता के या बिना किसी आधुनिक यंत्र के हम इतना सटीक, इतना सुंदर और इतना अद्भुत निर्माण कर सकते हैं। konark mandir अपने आप में विज्ञान, गणित और कला का अद्भुत संगम है। konark mandir तो केवल एक झांकी है। ऐसे अनेकों निर्माण से हमारा भारत भरा हुआ है। ऐसी अनेकों आश्चर्यजनक वास्तुकलाएं हमारे भारत में हैं। इसीलिए हम अपने भारत को atulya bharat कहते हैं, अद्वितीय भारत कहते हैं। आज की इस कहानी को हिंदी में बताने का एकमात्र लक्ष्य अपनी मातृभूमि के महत्व को समझना है, जो कहीं लुप्त होती जा रही है। हमें अपनी जड़ों से हमेशा जुड़े रहना चाहिए। जय हिंद।